नमस्ते, उपस्थित एक नया वीडियो लेकर। अगर आपका Aadhar card गुम हो जाता है तो आप नए Aadhar card को कैसे फिर से डाउनलोड कर सकते हैं उन्हीं के बारे में बताने वाला हूं। तो आइए चलते हैं सीधे वीडियो पर। अगर आप मोबाइल फ़ोन या लैपटॉप चलाते हैं तो सबसे पहले क्रोम ब्राउज़र में जाइए और वहां पर आपको टाइप कर लेना होता है UIDAI। ये टाइप कर लेने के बाद आपको उसे इंटर प्रेस कर देना है। आप जो ही इंटर प्रेस करेंगे तो, तो कुछ इस तरह का पेज खुलेगा। इसमें आपको बड़े अक्षर में UIDAI दिखाई दे रहा है, इस पर आपको क्लिक कर देना होता है। अब जो ही इस पर क्लिक करेंगे तो देखिए UIDAI के वेबसाइट कुछ इस तरह खुलता है। उसके बाद थोड़ा सा आपको नीचे जाना है और यहाँ लिखा हुआ है गेट आधार, इस पर आपको क्लिक कर देना है। आप जो ही इस पर क्लिक करेंगे तो कुछ इस तरह का पेज खुलेगा जिसमें कि आपको थोड़ा सा नीचे जाना है और नीचे जाने के बाद यहाँ देखिए आपको लिखा हुआ है download aadhar, इस पर आपको क्लिक करना होता है। आप जो ही इस पर क्लिक करेंगे तो देखिए यहाँ पर आपको कुछ ऑप्शन मांगा जा रहा है, यानी कि आप अगर आधार नंबर से आप चाहते हैं कि आधार को डाउनलोड करने के लिए तो यहाँ पर आपको अपना आधार नंबर डालना होता है। अगर आप इनरोलमेंट आईडी से चाहते हैं जो कि 14 डिजिट का होता है, उससे अगर आप चाहते हैं तो यहाँ पर वो इनरोलमेंट आईडी आप डालें। अगर वर्चुअल आईडी से चाहते हैं तो वर्चुअल आईडी पर क्लिक करके वो 16 डिजिट का वर्चुअल आईडी से आप डाल के आप अपना आधार डाउनलोड कर सकते हैं। उसके बाद यहाँ लिखा हुआ है I want a masked Aadhaar, इस पर आपको क्लिक नहीं करना होता है, इसको वैसे ही छोड़ देना होता है। उसके बाद कैप्चा वेरिफिकेशन लिखा हुआ है, यहाँ पर देखिए आपको राइट साइड में एक कैप्चा दिखाई दे रहा है। ये कैप्चा जिस भी फॉर्मेट में लिखा हुआ है उसी फॉर्मेट पर यहाँ पर आपको कैप्चा डालना होता है। अगर बड़े अक्षर में कैप्चा है तो वो बड़े अक्षर डालना होता है, अगर छोटे में है तो छोटे डालना होता है। उसके बाद सेंड ओटीपी पर क्लिक करना होता है। तो फिलहाल मैं एक आधार नंबर डालता हूँ और उसके बाद कैप्चा डाल के सेंड ओटीपी पर क्लिक करते हैं। देखिए आधार नंबर और कैप्चा डाल देने के बाद आपको सेंड ओटीपी पर क्लिक कर देना होता है। सेंड ओटीपी पर आप जो ही क्लिक करेंगे तो देखिए यहाँ लिखा नज़र आ रहा है and OTP has been send to your registered mobile number, यानी कि आपके आधार नंबर से जो भी मोबाइल नंबर रजिस्टर्ड है उस मोबाइल नंबर पर एक ओटीपी पहुंचा है, वो ओटीपी यहाँ डाल देना होता है। ओटीपी डाल देने के बाद टेक क्विक सर्वे, यानी कि कुछ सर्वे आपको यहाँ पर फिल करना होता है। वो सर्वे में सबसे पहला ये दिया हुआ है कि did you know that you can order reprint of Aadhaar letter from a UIDAI website, यानी कि ये आपसे पूछा जा रहा है कि UIDAI के वेबसाइट से आधार रीप्रिंट के लिए ऑर्डर किया जा सकता है, ये आपको पता है? अगर आपको पता है तो यस पर क्लिक करें, अगर नहीं पता है तो नो पर क्लिक करें। तो फिलहाल यस पर क्लिक कर देते हैं, इससे कोई फ़र्क पड़ने वाला नहीं है। उसके बाद ये पूछा जा रहा है दूसरे नंबर में कि in how many days did you receive the reprinted Aadhaar letter after getting SMS from India Post, मतलब कि आपने जब आधार के लिए अप्लाई किया था तो आपका जो आधार है वो कितने दिन में आपके घर पर पहुंचा था, विद इन फाइव वर्किंग डेज में या सिक्स टू टेन डेज में या इलेवन टू फिफ्टीन डेज में। अदरवाइज अगर नहीं पहुंचा है तो did not receive पर क्लिक करेंगे। अगर अभी तक आपने नहीं ऑर्डर किया हुआ है तो नोट ऑर्डर पर क्लिक करेंगे। तो फिलहाल नोट ऑर्डर पर क्लिक करते हैं क्योंकि अभी तक हम किए नहीं हैं, मेरे पास है ही पहले से। उसके बाद आपको नीचे थोड़ा सा जाना है और, और वेरीफाई एंड डाउनलोड पर क्लिक कर देना होता है। वेरीफाई एंड डाउनलोड पर जो ही क्लिक करेंगे तो अगर आप मोबाइल फ़ोन से डाउनलोड कर रहे हैं तो मोबाइल फ़ोन में अगर गूगल ड्राइव होगा तो खुद ब खुद वो ओपन हो जाएगा, और अगर आप लैपटॉप से चलाते हैं तो ये लेफ्ट साइड में वो डाउनलोड होके आ जाता है फाइल। तो मैं फ़िलहाल उस पर क्लिक करके उसको ओपन कर रहा हूँ, देखते हैं उससे आगे फिर क्या मांगा जा रहा है। उसको देखिए लैपटॉप में कुछ इस तरह का खुलता है, मोबाइल फ़ोन में कुछ अलग ही माध्यम से खुलता है। इसमें एक पासवर्ड मांगा जाता है, उसमें भी पासवर्ड मांगा जा रहा है, यहाँ भी पासवर्ड मांगा जा रहा है। अब मैं आपको ये बता रहा हूँ कि यहाँ जो पासवर्ड मांगा जा रहा है तो पासवर्ड आपको क्या डालना होता है। तो पासवर्ड आपके जो भी नाम है उसका इंग्लिश वाला फोर डिजिट बड़े अक्षर में, और आपका डेट ऑफ बर्थ का जो ईस्वी होता है, जो लास्ट में चाहे उन्नीस सौ संतानवे, दो हज़ार सात, उन्नीस सौ अंठानवे जो भी हो, वो चार अक्षर लास्ट वाला और आपके नाम का बड़े अक्षर वाला चार लेटर आपको लिखना होता है। तो फिलहाल वो मैं आठ कुल मिला के लिखना होता है, वो आठों डिजिट डाल दे रहा हूँ और उसके बाद आपको ओके पर प्रेस कर देना होता है। तो जो डाउनलोड किया हुआ आपका Aadhar card है वो खुद खुद बाय खुद खुल जाता है। वो डाल देने के बाद आपको ओके बटन पर क्लिक कर देना होता है। आप जो ही ओके बटन पर क्लिक करेंगे तो देखिए यहाँ पर Aadhar card, देखिए कुछ इस तरह से आपका Aadhar card यानी कि डाउनलोड हो जाता है, जिसमें आपके सारा पूरा जैसे शुरू शुरू में आपका Aadhar card आया हुआ था वैसे ही आपको दिखाई दे रहा है, पूरा सब कुछ दिखाई दे रहा है। आप चाहें तो यहाँ से आप डाउनलोड कर सकते हैं। और यही था कुछ Aadhar card को डाउनलोड करने के बारे में इन्फॉर्मेशन। अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगा हो तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को लाइक कीजिए और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करना ना भूलिए। धन्यवाद।